हेलो स्टूडेंट, एमकॉम के एग्ज़ाम एक्चुअली ट्वेंटी फरवरी से चालू होने वाले हैं। ओके, उन एग्ज़ाम में थोड़ा बहुत चेंज कर दिया है। देखिए यूनिवर्सिटी ने ये सर्कुलर भेजा है, ये न्यू वाला सर्कुलर भेजा है, ये आज का ये सर्कुलर है। देखिए सेवनटीन फरवरी जो ये जो चार प्रोग्राम कोड है, ये जो चार प्रोग्राम कोड है उनका जो टाइम है वो टाइम पहले था एक्चुअली ten thirty to twelve thirty था, लेकिन अब अभी वो चेंज करके थ्री टू फाइव कर दिया है। मतलब उसका खाली टाइम चेंज हुआ है। ओके, ये देखिए यहाँ पर भी उन्होंने हाईलाइट किया है, time has been made due to higher education school certificate exam, मतलब एचएससी के examination होने के वजह से वो टाइम चेंज कर दिया है, खाली टाइम चेंज कर दिया। बाकी का देखिए नीचे दिया है the venue of the examination will remain the same. Okay, venue change, venue भी सेम है एंड डेट भी सेम है, उसमें भी कुछ चेंज नहीं है, खाली टाइमिंग चेंज हुआ है। ओके, तो अभी ये देखिए ये एक टाइम टेबल है मेरे पास, ये एम कॉम सेमेस्टर वन का ये टाइम टेबल है। देखिए ये बीस तारीख से एग्जाम चालू होने वाले थे। ओके, और उनका जो प्रोग्राम कोड है देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है program code two C double zero five three one. Okay, तो ऐसे ही आपका प्रोग्राम कोड आपको चेक करना पड़ेगा कि आपका जो टाइम टेबल है, जो मतलब थर्ड सेमेस्टर का भी एग्जाम्स एक्चुअली ट्वेंटी फर्स्ट से चालू होने वाला है, तो एक्चुअली उसका भी कोड नंबर का यहाँ पर रहेगा। ओके, तो आप चेक कर लो, ये चार में से कोई तो एक, मतलब इसमें से कोई भी आपका टाइम टेबल रहेगा, तो उसका पहले वाला टाइम था ten thirty to twelve thirty, तो अभी चेंज होकर थ्री टू फाइव कर दिया है। खाली टाइम चेंज हुआ है, डेट एज इट इज़ रहेंगे। मतलब ट्वेंटी फरवरी को ये स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का पेपर है तो वो स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का ही पेपर रहेगा, खाली ये चेंज कर दिया है। अभी यहाँ पर अभी क्या कर दिया, थ्री टू फाइव कर दिया, बाकी डेट सेम है, सब्जेक्ट सेम है, वेन्यू भी सेम है, उसमें भी कुछ भी चेंजेस नहीं है। मतलब जहाँ पर आपका एग्जाम होने वाला था हॉल टिकट पे, जहाँ पर आपका एग्जाम का वेन्यू है वो सेम वेन्यू रहेगा, उसमें कुछ चेंजेस नहीं है। ओके, खाली टाइम चेंज कर दिया, पहले टेन टू ट्वेल्व थर्टी था, अभी थ्री टू फाइव कर दिया। ओके, खाली टाइम चेंज कर दिया है। Okay, so best of luck for the examination. आप कभी चैनल पे कभी नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए वीडियो, शेयर कीजिए आपके अदर फ्रेंड्स में। Okay, thank you, thank you very much.